इस सल्द जादा बारिश से हर तरफ परिशानी फैली हुई है और इसका सबसे ज्यादा असर फसलों पर पड़ा है अधिकांश खेतों में गर्मी और खरीफ दोनों की कपास फसले बूरी तरह से परभावित हो चुकी है दोनों फसलों के पते लाल पड़कर जूट ज़र रहे हैं वहीं पोदों पर घेटे भी कम लगे हैं इससे उत्पादन कम हो रहा है ऐसे में किसानों को बड़ा नुकसान जेलना पड़ा है किसानों ने कहा है कि 15 दिन पहले गर्मी की कपास फसल लाल पड़ना शुरू हो गई है और इसके पते जड़ने शुरू हो चुके हैं इसके बाद करीब हफते भर में खरीफ की कपास फसल भी लाल पड़ रही है और इसके पते भी जड़ रहे हैं और उत्पादन पर बुरा असर आ रहा है बुरानपुर्ण में खरीफ की कपास फसल करीब 37,000 हेक्ट करीब लगी है औकेले निpeace पनाबनी स्विस्छे साल ने तरजाए देली केससी फसल कर सका है पुरानपूर की मंडी में अभी भी कपास खरीदी का मुरज शुरू नहीं हुआ है। कम भाव देने के पीछे कपास के भीगने का हवाला दिया जा रहा है। चर्णा सही तन्या फसले लगाई जाती है। पढ़ रहा है विरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी